अग्रसेन नगर फाटक के पास बस की सीट पर सामान रखने की बात को लेकर ड्राइवर के साथ मारपीट, जिला अस्पताल में घायल का इलाज जारी। चूरू से जयपुर जा रही राजस्थान लोकपथ परिवहन बस के ड्राइवर के साथ शुक्रवार को अग्रसेन नगर रेलवे फाटक के पास बस की सीट पर सामान रखने की बात को लेकर कुछ लोगों ने मारपीट कर डाली। मारपीट में बस ड्राइवर घायल हो गया। मारपीट में घायल बस ड्राइवर को मौके पर पहुंची पुलिस ने राजकीय भर्ती अस्पताल के आपातकालीन वार्ड पहुंचाया, जहां उसका इलाज जारी है। राजस्थान लोक परिवहन बस के ड्राइवर झाड़सर बड़ा निवासी रामनिवास ने बताया कि वह कलेक्ट्रेट सर्किल से जयपुर के लिए बस लेकर जा रहा था, तभी कुछ सवारी बस में चढ़ी जो बर्तन बेचने वाले थे। उन्होंने अपने सामान को बस की सीट पर रख दिया। जिनको सामान बस की डिग्गी में रखने के लिए कहा गया तो उन्होंने मारपीट शुरू कर दी। रामनिवास ने बताया कि करीब तीन दर्जन लोगों ने बस को अग्रसेन नगर रेलवे फाटक के आगे रोककर उसके साथ मारपीट की और बुकिंग के पच्चीस हजार रुपये, गले में सोने की चैन, हाथ में घड़ी तोड़कर ले गए। आरोप है कि आरोपी जाते वक्त बस की चाबी भी निकाल कर ले गए।